हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आपके साथ हर दिन काम आने वाली बहुत ही बेहतरीन kitchentips शेयर करने वाली हूँ। टिप्स नंबर वन, चाय बनाते समय उसमें इलायची डाल देने से चाय का टेस्ट बढ़ जाता है। टिप्स नंबर टू, अगर आप ताज़े अदरक को साफ़ करके फ्रिज में रख देंगे तो इससे अदरक अधिक समय तक ख़राब नहीं होगा, अदरक अधिक समय तक स्टोर रहेगा। Tips number three, crispy French fries बनाना है तो आलू को आधे घंटे के लिए ठंडा पानी में रख दे, इससे ये अच्छा बनेगा। टिप्स नंबर फोर, कटहल को काटने के तुरंत बाद ही गुनगुना पानी में थोड़ी देर के लिए रख दे, इससे कटहल काला नहीं होगा और कटहल का चिपचिपापन भी ख़त्म हो जाएगा। तो अब देख लेते हैं टिप्स नंबर फाइव, अगर आप पुदीना की चटनी बना रहे हैं तो उसे ज़्यादा देर तक मिक्सी में नहीं चलाएं, इससे इसका कड़वा स्वाद आने लगता है। टिप्स नंबर सिक्स, अरहर की दाल को ख़राब होने से बचाने के लिए अरहर की दाल के डब्बे में नारियल का एक टुकड़ा रख दे, इससे अरहर की दाल अधिक दिनों तक स्टोर रहता है, ख़राब नहीं होता है। टिप्स नंबर सेवन, यदि हरी मिर्च को काटने के बाद हाथों में जलन हो रही है तो जलन से बचना चाहते हैं तो ऐसे में उंगलियों को शक्कर मिलाए हुए ठंडे दूध के बाउल में रखें, इससे जलन ख़त्म हो जाएगा। टिप्स नंबर एट, टमाटो सूप को टेस्टी बनाना चाहते हैं तो उसमें थोड़ी सी पुदीना की पत्तियों को पीसकर मिला दें, टमाटो सूप ज़्यादा टेस्टी लगता है। टिप्स नंबर नाइन, भिंडी बनाते समय उसमें नींबू का रस डाल देने से भिंडी का चिपचिपापन ख़त्म हो जाता है। टिप्स नंबर टेन, फूल गोभी की सब्ज़ी खाने में टेस्टी लगता है, पर फूल गोभी में कीड़े ज़्यादा होता है, तो ऐसे में फूल गोभी को काट कर गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए रख दे, इससे फूल गोभी का सारा कीड़ा आसानी से निकल जाता है। टिप्स नंबर एलेवन, अगर फ्रिज से बदबू आ रही है तो उसकी बदबू को दूर करने के लिए नींबू के टुकड़े काट कर फ्रिज में रख दे।
टिप्स नंबर ट्वेल्व, मक्के की रोटी बिना फटे अच्छे से बने, इसके लिए चावल के मार से मक्के का आटा अच्छे से गूँथ ले। टिप्स नंबर थर्टीन, नमक के डब्बे में कुछ चावल के दाने रख देने से नमक में नमी नहीं आता है और नमक गीला नहीं होता है। तो ये बहुत अच्छा टिप्स है। टिप्स नंबर फोर्टीन, अगर खीर पतला हो गया हो तो उसे गाढ़ा करने के लिए उसमें आप थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर मिला दें। इससे खीर गाढ़ा होने के साथ ही टेस्टी भी हो जाएगा। तो दोस्तों, यह सारी टिप्स का उपयोग करने से आप अपने काम को अच्छे से कर सकते हैं। आपके काम करने का तरीका बेहतर होगा। यह सारी टिप्स आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। टिप्स अच्छी लगी है तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर ले ताकि आपको नई वीडियो समय पर मिलती रहेगी।